मुझे ये नुस्खा मेरी बुआ ने बताया, बोली, शैम्पू नहीं, शैम्पू करने का तरीका बदल के देखो, बाल पंद्रह ही दिन में डबल हो जाएँगे। एक बार आप शैम्पू को नॉर्मल तरीके से छोड़कर इस पानी में मिक्स करके लगा के देखिए, आपके बालों को मिलता है नेचुरली रेड कलर, साथ ही साथ आपके बालों का झड़ना भी रुकेगा, आपके बाल पहले से और भी ज़्यादा हेल्दी होंगे, साथ ही साथ आपके बालों में नई ग्रोथ भी आती है। चलिए देख लेते हैं इसको बनाना कैसे है। इसके लिए आप वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना प्लीज़ मत भूलिएगा। इसके लिए आपको लेना है एक बीटरूट, इसको धोकर अच्छे से वॉश कर लें। आपको इसे पील बिल्कुल भी नहीं करना है, आपको इसे छोटे-छोटे पीसेस में कट करना है। चुकंदर में मौजूद एंटी इन्फ्लेमेटरी और एंजाइमेटिक गुण होते हैं जो आपके बालों का झड़ना कम करते हैं। बालों में डैंड्रफ की प्रॉब्लम है तो उसे भी ठीक करते हैं। चुकंदर के रस आपके बालों को नेचुरल रेड कलर भी देता है। ये आपके बाल हो या आपकी स्किन के लिए बहुत ही बेनिफिशियल होता है। आपको इसे छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लेना है। फिर आपको लेना है एक अदरक का टुकड़ा, आपको अदरक को भी छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लेना है। अदरक का रस आपके बालों में नई ग्रोथ लाता है, आपके बालों का झड़ना कम करता है। ये आपके बालों के लिए बहुत ही अच्छा होता है। आप अदरक का रस ऐसे भी यूज़ कर सकते हो अगर आपको बहुत ज़्यादा हेयर फॉल हो रहा है। अब आपको इसे मिक्सी के जार में डालकर अच्छे से पेस्ट बनाकर तैयार कर लेना है। जब आप इसे छान कर इसके जूस को अलग करते हो तो आपको मिल जाता है एक मैजिकल पानी, यानी कि बेनिफिट से भरा पानी। अब इसी में आपको अपना कोई भी फेवरेट शैम्पू ऐड करना है। जो भी आप शैम्पू यूज़ करते हो उसको इसमें डाल दीजिए, डालकर अच्छे से मिक्स कर दीजिए। अब इसी झाग वाले शैम्पू से आपको अपने बालों में शैम्पू करना है। जब भी आपका हेयर वॉश डे हो, जब भी आप हेयर वॉश करते हो, हफ्ते में एक बार, दो बार, तीन बार, जितनी बार भी आप हेयर वॉश करते हो, इसी तरह अपने हेयर को वॉश करिए। इसमें शैम्पू को ऐड करके इसे अपने बालों में लगाइए। लगाकर दो से तीन मिनट तक अच्छे से मसाज करिए, फिर नॉर्मल पानी से वॉश करिए। ऐसा आप हफ्ते में तीन बार ज़रूर करिए। एक बार के यूज़ में ही आप देखोगे आपके 78% बालों का झड़ना रुक जाएगा। आपके बालों को नेचुरली रेड कलर मिलता है। इस डीआईवाई की खास बात यह है कि 100% नेचुरल है। ये आपके बालों को नेचुरल तरीके से रेड करेगा, कोई भी केमिकल नहीं, जिससे आपके बाल तो बिल्कुल भी वाइट नहीं होंगे। आपके बालों में नेक्स्ट लेवल की शाइन आएगी। अगर आपके बाल बहुत ज़्यादा ड्राई, डल और फ्रीजी हैं, ये उसको भी रिपेयर करता है, आपके बालों को स्ट्रेंथ देता है, नई ग्रोथ लाता है, साथ ही साथ आपके बालों को थिक एंड लॉन्ग बनाता है। मेरे कहने पे एक बार आप अपने नॉर्मल तरीके को छोड़कर इस तरह अपने हेयर को वॉश करिए और आप इसके रिजल्ट देखकर खुद हैरान हो जाओगे। आपको अपने बालों में कोई भी मेहंदी, कोई भी कलर कराने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आपके बालों में नेचुरली कलर होगा, आपके बालों में शाइन आएगी, साथ ही साथ आपके बालों को मिलता है खूबसूरत रेड कलर। आपके बाल थिक एंड तो लॉन्ग होंगे, साथ ही साथ आपके बालों में नई ग्रोथ भी आएगी। पर इस तरह अपने हेयर को वॉश करिए और इसके रिजल्ट मुझसे कमेंट में शेयर करिए। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करिए। आप नेक्स्ट किस टॉपिक पे वीडियो देखना चाहते हो आप मुझे कमेंट करके सजेस्ट कर सकते हो। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड्स।